नमस्कार जी दोस्तों मैं रविकान जन्पर देवरिया उत्तर प्रदेश से आपके साथ एक वाफिर कैसे हैं आप लोग जी यहाँ बिलकुल नमस्कार कैसे हैं आप लोग बढ़िया हैं आज एक और बगी ख़बर हमारे हाथ लगी उत्तर प्रेस मादमिक सिक्षा परिशत के बोर्ड परिच्छाओं से रिलेटेड जी यहाँ बिना सत्र बदले अगले वर्स फिर इंटर की परिच्छा दे सकेंगे चात्र इस हेडिंग के साथ आज मैं आपके सामने हूँ आज सुबह सुबह डैनिक सम्मानी समाचार पत्र दैनिक जागरण के हवाले से मैं आपको खवर यह पहुशा रहा हूँ आपके पास तक सभी मित्रों का सभी शुबशिंतक बंदुओं का सम्माने शिक्षग गांग और जितने भी हमारे प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स मेरे इस वीडियो सेशन में मेरे साथ जोते हैं सभी का हुर्दय की गहराईयों से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ और आपके सामने आज अपनी बात मैं रखना चाहता हूँ कि दैनी जागरान सम्माने समाचार पत्र ने आज अपने मुख फिरिश्प्यस थान दिया है इस खबर को कि बिना सत्र बदले अगले वर्स फिर इंटर की परिशा दे सकेंगे छात्र ये खबर मेरे हाथ लगी तो मुझे लगा कि आपके पास तक यह सूचना पहुचनी चा रहे हैं इसके पहले मैं आपको दीगे बताता चलों कि लगबग 29 लाख परिशारती चमा चाहूंगा 30 लाख 29.94 लाख यानि 29,94 लाख यानि लगबग लगबग यह 30 लाख की संक्या है जो हमारे हाई स्कूल के परिशारती थे इनको सीधे सीधे प्रमोट किया जा रहा है औ बोर्ड परिशा को पूरी तरह से निरस्त करते हुए सभी बच्चों को कच्छा 11 में प्रमोट करने का ने लिया जा चुका है लबग 30 लाख बच्चे इस निरनाय से प्रभावित हुए हैं जिनको अगली कच्छा में प्रमोट किया गया है इसके लिए कमेटी बना दी गई है लेकिन जो 26 लाख परिशार्थी थे इंटरमीडियेट के जिनके बारे में ये बताया जा रहा है बार बार कि जुलाई के दूसरे सब्ता हमें परिशाएं हो पानी सम्भावित हैं उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर आई है कि ऐसे परिशार्थी जो कोरोना से प्रभा होने के कारण परिशा में उपस्तित नहीं हो पाएंगे ध्यान पुर्वा सुनेंगे ये खबर सिर्फ उनके लिए होगी जो परिशा के दौरान या परिशा के पहले कोरोना से प्रभावित होने के कारण परिशा नहीं दे पाएंगे यदि कोई परिशार्थी यानि जो हमा 2022 की बुड़ परिच्छा में पुना मौका देगा यद जब की उनका जो सत्र है वो 2021 का ही रहेगा ध्यान देने वाली बात होगी 2022 में भले ही वो परिच्छा देंगे यानि COVID की वज़े से अगर वो 2021 की ये जो परिच्छा होने जारी जुलाई के दूसरे सप्ता में यदि उस वो नहीं उपस्थित हो पाते हैं तो उनको 2022 यानि अगले वर्स की परिच्छा में मौका दिया जाएगा लेकिन उनका जो सत्र होगा यानि जो उनका अंकपत्र और उनका जो प्रमानपत्र जारी होगा वो 2021 का ही जारी होगा यह केंदर सरकार ने छातर हित में बहुत नरने लिया है क्योंकि इंटरमीडियर की परिच्छाएं बगी महत्तपोर्ण होती हैं बहुत सारे आगे भविश्य की नौकरियां और बहुत सारे ऐसे हायर एजूकेशन होते हैं जो इंटरमीडियर के प्राप्तांकों पे ही बेजड होते हैं होते हैं बहुत सारे ऐसे होत परिच्छाएं कराई जानी चाहिए छात्रहित में ये अतियावश्यक है यद्यब की हाइश्कूल के बच्छों को ले कर कि ये शंशे बना हुआ है कि उनकी जो परिच्छाएं निरस्थ हुई है जो उनको प्रमोट किया जाएगा वो प्रमोट कैसे होंगे प्रथम सगेंगे ज्यूतिय सगेंगे या तीतरी सगेंगे कैसे लिखा हुआ आएगा या फिर जनरल प्रमोशन सबका एक साथ होगा तो इस वीशे पे कमेटी गठित कर दी गई है जो अतिशेगर निर्णाय ले करके आपके सामने रखेगी बोड ने अपने साथना देश में ये बात कहा है कि विस्तरित दिशा निर्देश अभी आने सेस हैं विस्तरित दिशा निर्देश जलजी आते हैं मैं रविकान मंतर पार्थी अपने चैनल पे सबसे पहले आपको अपडेट जरूर दूँगा दोस्तों मैं आपको एक साथ साथ बताता चलों कि जो हमारा आदेश आया है उसमें बताया गया है कि इंटर्मिडिट की परिशा जो तीन घंटे 15 मिनट की हुआ करती थी उस परिशा का समयंतराल घटा करके एक घंटा 30 मिनट कर दिया गया है यानि तीन घंटे की जगा पे मात दियर घंटे की परिशा में हम लोगों को बैठना है इसके साथ बहुत सारे विद्यातियों के एक्षेंश है बना हुआ है लगातार मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं वाटस अप लोग पूछ रहे हैं कि सरी जो दस में से तीन क्वेस्चन करने होंगे वो किस तरह के आएंगे तो दोस्तों दो बाते मैं आपको बता दूँ कि आज का जो हमारा ख़बर है मैं स्क्रीन पर आपके साथ साथ लगा दिया हूँ इस ख़बर को पढ़ने के बाद मुझे ये पता चला है कि सरकार ने या अंदाजा व्यक्तिकी याक्ता की जहां पे पांच प्रश्ण करने हो इस आदेश में कहा गया है कि इंटर की परिषाएं 1.5 गंटे में होनी हैं समय आधा होने से परिषार थी जिस प्रश्ण पत्र में 5 प्रश्णों के जवाब देना था उसमें से केवल 3 प्रश्णों के जवाब ही देने होंगे यानि केवल तीन प्रशनों के उत्तर देंगे 50 प्रतिशत के अनुपात में सभी विश्यों के प्रशनपत्रों को हल करने के लिए प्रशनों की संख्यात्तें की जाए इसके अनुपालन में यूपी बोर्ड को करना है अर्थात इसका अनुपालन यूपी बोर्ड को करना है यानि हर विशयों में 50% ही आपके सामने प्रश्ण आएंगे जिनका उत्तरा को देना होगा लेकिन इस बात को एक बाद कुना हमारे मन में आशंका अगर कर रही है इस ख़बर को पढ़ने के बाद कि जैसे विशयों दिर्शान देशाते हैं मैं आपको फिर्शेश शियर करूँगा लेकिन इस बात को नमान के जलें कि तीन ही प्रश्ण करना पड़ सकता है क्योंकि जैसा कि आज की खबर बता रही है शासना देश कहा रहा है कि 50 प्रतिशत प्रश्णों को सेट करने की कार्योजना वो बना रहा लिखा है कि 50 प्रतिशत के अनुपात में सभी विशयों के प्रश्ण पत्रों को हल करने के लिए प्रश्णों की संख्या तैं की जाए यानि प्रश्णों की संख्या भी तैं की जानी है अभी किसी तरह का कोई model paper जारी नहीं हुआ है, किसी तरह का कोई pattern जारी नहीं हुआ है समितियां गठित की गई है, एक दो दिन में विस्तित जैसे ही pattern आ जाएगा मैं model paper आपको अपने channel पर अउलेबल करा दूँगा तो दोस्तों इस बात का भी सेज़ ध्यान रखेंगे कि 50% ही आपको प्रशन करने हैं, डेर घंटे का होना है प्रशन पत्र का model एक से दो दिन में आ जाएगा, जैसे ही आता है मैं आपके सामने उपस्तित कराऊंगा आज ये खबर हम लोग 31 में 2021 को देख रहे हैं, जैसे ही आता है नया खबर मैं आपके सामने अप्लोड करूँगा तीसरी बात ही है कि जो भी परिशाती कक्षा 6, 7, 8, 9, 11 में हैं, उनको भी अगली कक्षा में प्रमोट किया जाना है यदि उनके प्रमोशन संबंधी किसी अइभाव को कोई शिकायत है, यानि कक्षा 6, 7, 8, 9, 11 के परिशातियों को भी प्रमोट किया जाना है यदि इनके इभावकों को उनके प्रमोशन संबंधी, शुल्क संबंधी कोई समस्या आती है, तो यह सास नादेश कहता है कि आप अपने जिले के संबंधी संबंधी संब्माने जिला विद्याले निरिशात से मिल करके अपनी शिकायत नोट करा सकते हैं और संबंधी स्कूलों से अपनी मांग रख सकते हैं, तो मित्रों यह बहुत बगी ख़वर थी कच्छा 6, 7, 8, 9 और 11 के सभी जो आंतरिक मुल्यांकन वाले परिशाती ते सभी प्रमोट हो रहे हैं, इनकी जो निगरानी समिती है वो संबंधी जिला विद्याले निरिशक्य धच्ता में हैं, आप अपने जिले से ही इसके जिवान से सौल करा सकते हैं, कच्छा 10 के सभी परिशारती जो तक्रीबन 30 लाग हैं, यानि 29, 9, 4 लाग परिशारती ये सभी के सभी प्रमोट हो रहे हैं, इंटर्मीडिर के लगब 26 लाग जो परिशारती हैं, जिनको परिशा नहीं होगा, क्या ऐसा नहीं है, तो मित्रो मैं आपको बताता चलू कि डिर घंटे में कोरोना होने नहोने का सवाल नहीं है, बलकि या समस्या घटा के डिर घंटे इसलिए की गई है, ताकि आप कम से कम समय में अपनी बात को रख सकें, परशनी इसी आप से सेट की और दूसरा फादा मेरे जैसे सिक्षकों को होगा, जो कांपियों का मुल्यांकन करते हैं, ताकि कम समय में ही हम आपकी कांपियों का मुल्यांकन कर लेंगे, तो आपका रिजल्ट जल्दी जारी हो जाएगा, और जब रिजल्ट जल्दी जारी हो जाएगा, तो निया शेश कापिया जल्दी जांच लेंगे और आपका result जल्दी जारी हो जाएगा तो मित्रों मैं पूरी खबर को एक अफिस समराइज कर दू कि आज की जो खबर है आज का जो मेरा वीडियो है ये मुख्यता इस पॉइंट पे डेडिकेटर था कि इस वर्ष अगर किसी परिशाथी को COVID हो गया परिशा के दोरान या परिशा के पहले और वह परिशा में सामिल नहीं हो पाया तो वह अगले वर्ष यानि 22 की परिशा में सम्मिलित होगा लेकिन उसके अंक पत्र पे जो उसका शेशन होगा वो 2020-21 ही लिखा जाएगा उसको 2020-21 की ही परिशा मानी जाएगी बोर्ड उनको दुबारा मौका देगा दूसरी खबर मेरी आज की ये थी कि हाई स्कूल के सभी परिशाती प्रमोट हो रहे हैं तीसरी खबर मेरी ये थी कि जो भी कच्छा 6, 7, 8, 9, 11 के जो परिशारती हैं जो अंतरिक मुल्यांकन से प्रमोट हो रहे हैं यदि उनके अई भावकों को किसी तरह की कोई शिकायत है तो वो अपने जिले के समंधित जिला विदाले निर्चक महुदे से मिल करके अपनी शिकायत नोट करा सकते हैं और अंतिमाज की खबर ये रही कि जो पचास प्रतिशत अंकों के साथ परिशा होनी है इस बात को बच्छे ये न माने कि कुल दस में से तीन ही प्रश्ण करने हैं बलकि यूपी बोर्ड को इसके लिए विश्टत दिसाने देश दिये गए हैं कि आप करिपया मॉडल पेपर जारी करें कि किस तरीके से प्रस्ण सिट होंगे समंधित बोर्ड को यह बताया गया है कि आप पचास प्रस्चत प्रश्णों की संख्या सिट करें ताकि विद्यार्थी दिर घंटे में ही अपने संपूर्ड विशय ग्यान को आपके सामने प्रस्ट उतकर सकें तो मित्रों मैं रविकान मत्र पाठी जनपर दिवरिया से आपका सिक्षक आपका मोटिवेटर आपका अंकल आपका भाई आपका फैमिली मेंबर आपके साथ था बिलकुल भी हम लोगों को हतो साहित नहीं होना है अपनी सबसे बेस्ट तैयारी करनी है मुझे अच्छी तरह पता है कि आप इस भारत वर्ज के सबसे बेस्ट स्टूडेंट हो जिसने सबसे अच्छी तैयारी की है दोस्तों बाकी मैं आपके साथ 24 इंटो 7 रेड़ी हूँ जहां कहीं आपको जैसे भी दिक्कत आती है प्लीज आप हमसे कांटेट करिये मैं आपके साथ ख़गा हूँ हमें हारना नहीं है बहतर से बहतर प्रशन करना है और अपने बोर्ड को टॉप करना है दोस्तों तो फिर तैयारी करिए जल्दी ही मिलता हूँ जो भी कोई नई ख़वर आएगी मैं लेकर सबसे पहले आपके सामने आओंगा नमस्कार सबस्रीयकाल